पहली बार नियम मंत तरीके से तो कानून बनाई गए विस्तार से कानून बनाई गए छब आंग्रेजों के दो रहे तो बनाई गए कानून थे या तो उसमें विक्रितिया थी या उसमें कम्हां थी या इनिवकि की कानून थे जब अग्यू की इंदस्ट्री के पक्षि Based Days मैं बिल्कु लिमीट में रखूंगा जदी शर्म मंत्री के तोर पे उनका सबसे इंपोर्टेंट चर्चा करें और हम उनकी चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि उनका विराट विशाल महानित्यासिक व्यक्तित्व है जदी हम 1950 के भारत सरकार के कुछ नामों को याद करें तो हम सब से पहले आद करते हैं प्राइम निस्टर के तोरे नहरू प्रेजिएंट के तोर पुनिस के बाद में रजेंदर परशाद और दो रव्यक्तियों को याद कियाता है पूरे भारत में सरकारों के संदर में एक काननमंती डॉक्टर अंबेटकर और एक पटेल हम इसी से समझ सक भारत के जन मानस में डॉक्टर मेडगर का परभाव कितना विराट और विशाल है उर्जविटाल विशाल और विदाट को किस परकार से भारत के एकैडमिक वर्ड में क्योंकि मैं डेली निवस्ट्री में पढ़ा रहा हूं पॉलिटिकल साइंस और देखता हूं कैसे डॉक बारे मैंने एट पड़ा कि आज गिली सरकार के दोवारा सिक्स सेवन एट में डॉक्टर अम्बेटकर की जीविनी को पाठ्टे पुस्टकों में डाला जा रहा है और इसका मुझे लगता है उट गातन शाम को सर और चीम मिनिश्टर के दोवारा किया जाए हो मुझे बड़ी जहां निर्माता ने कितनी पीडियों के, कितने वर्गों के, कितने जातियों के हदिकारों की चर्चा की अपने काम की दवारा उसकी चर्चा बहुत काम की गई मैं लेबर मुद्दे पे आऊँगा दुबारा से लेबर मुद्दे पे उन्नीस सो जब उन्हों चार समाला मंत्री पत ग्रैंड किया और ये डॉक्टर मेटकर की एक खास विशेशता थी जिस कारा हों करते थे बिलकुल तन मन और धन से उस तरीके से करते हैं कैसे जन्ता का आम नागरी का फाइदा हो क्यों दस साल जो उन्होंने शिक्षा ग्रैंड की बाहर की निस्टियों में उसमें इस बात को समझ लिया था सारे कानूनों को जितने भी शर्म के कानून थे उनको री फॉर्मेट किया री डिजाइन किया और उस सब में मजदूरों की बहुमिका को नियमन तरीके से डाला गया ताकि जो मजदूरों के हको को खाया जा रहा था और मारा जा रहा था उस समय के अद्योगी गरानों के दोवारा उस समय के पूंजी पतियों के दोवारा और अभी एक वक्तावे ने सही कहा कि पूंजी पती और अद्योगी गराने किस वर्क से आते हैं किस जाती से आते हैं तो वो धलित मजदूर जाती से आते हैं ट्राइबल जाती हो गया कि हर स आपिशनाल एक Labour Conference होगी और इनीही तीनी पर्तिनी दुक्य की होगी। दूसरे एक स्थाइश समीथि अगटन किया गया जो सरकार को लेबर के संदर्भ में सुदावदेगी और राय देगी इक लेबर हदिकारों में क्या क्विए क्या मेर पास किया गया था, इसको कॉनकरेंट लिच्ट में डाल धिया गया। इसके काढ़ जो स्टेट के उन्होंने डिफेर्ट़ डिफेर्ट कानून मनाइ लेवर के संदर में, तो उनको मुण एक ओल चर्चा की और समादान का रास्ता निकानने की बात की और एक बविश्य के शर्म कानूनों की नीव रख दी कि किस दिशा में देश के शर्म कानून जाएगे उसके बाद यदि हम उनके द्वारा बनाए गए कानूनों की बात करें एक दो जो बहुत भी भेंतपूर्ण कानून उस समय माइन्स में जो मैलाए काम करती थी उनके लिए जो मैटनिटी या मैटनिटी के इशू को लेगे उन्होंने कानून बनाया और कानून में मैला और पुरुष को समान वेतन की बात पहली बारा मेड़कर के दौरा ही रखी गई और ये कहा गया माइन में किसी मैलाए का ज दिम्मेदारी उसकी सोशल सीक्योर्टी को दे और यहीं से डॉक्टर मवेड करने मजदूरों के लिए समाजिक शुरुक्षा का लंबा चुड़ा परवाधान कानूनी रूप से लाने का प्रयास किया जो आज के दिन में मेंगाई बत्ते की बात करते है डीरेसलानूस की बात करते है लीव्स की बात करते है मजदूर कम जो फैक्ट्रियों में कैंटीन की बात की जाती है इस तरह की जितने भी कानून है वो डॉक्टर मेडकर के दोवारा ही बनाए गए ते कि मजदूरों को कैसे समाधिक शुरुक्षा दी जाए उनी के दोवारा बनाए गए जो में मना गया वेतन बुकतान सचोधन विदेग था जिसका उमेंदमेंट 1936 में बनाया था 44 वे उमेंदमेंट किया, कि जो salary दी जाती है मज़दूरों को उसकी कोई कलियर की definition नहीं थी, salary कितने स्वेह में दी जाएगी, उसकी नहीं थी जब कानून मनाएगा 36 में और जो एक्ति काम पे नहीं आएगा तो उसकी सहल्दी किस नियम से काटी जाएगी इन सब विसंगतियों को बाबा साहब ने उन्हीं सो 44 में अमेंडमेंट के दोवारा दुरुस्त किया गया और इस तरह के हम देखते हैं असंख्या इंप्लोईमेंट एजनसी जिसको हम इसमें इंप्लोईमेंट एक्षेंज का जाता है उसकी स्थापना ही बाबा सामने शर्म विवाग के तोर पे की थी और यदि आपको डॉक्टर मेड करके शर्म मंति के तोर पे की गई कार्यों की जादा जानकरी चाहिए और पढ़ना है तो पूरे अमबेडकर के दो वॉल्यूम इसी विश्य पे है वॉल्यूम 20 और 21 जिस पे उस समय की केंद्रिय विधानसमा जो वर्तवाने पार्लेमेंट है उसमें बावा सामने 472 कोशनों का जवाब दिया और बहुत जो उनके जवाब जो पार्लेमेंट कोशनावर चलता है उ उसके जो जवाब डोक्तर अमबेडकर के द्वारा दिये जाते थे इसने डिटेल से होते थे तथे तथ्यात्मक होते थे जो आज की दिन में एक बहुत ज़्यादा रिसर्च का विश्य है कि बावा सामने जो अंसर दिये पार्लेमेंट में सदन के पटल में वो उस समय के लेशलेटिव में क्या क्या कानूनी परवधान रखे गए वोल्यू मठारा में सारे बताए गए है पैसट ऐसे चैप्टर है जिसमें उन्होंने विश्दार से बताया कि किन किन में सुधार किये और जो कोशन है वह एक लास कोशन करते हैं बात को खतम करूँगा कि एक कोश कामिंट एक्षेंज के दवारा दी गई तो ऐसे ऐसे बड़े बरी कोशन कितने किस विभाग में ऐसी लोग काम करते हैं किस पदबे काम करते हैं किसले मुस्लिम काम करते हैं कितने सिक्स काम करते हैं लेबर से सबन्दी डिपार्टमेंट में तो हम देख सकते हैं समझ सकते ह कि लोक्टर मेडकर ने एजे शरम मंत्रीक तो जो कारे किये और जो वर्तमान में उदारी करण के दोर में जो इस समय सबसे ज़्यादा जूरत है देश भर में इस समय बहुत से ऐसे कानोने की जूरत है जो बनाने बनाए जाने चाहिए या तो बनाए गए तो बहुत कमजोर है वर्तमान उदारीकण के दौर ही बात करें सरकार के दवारा、 कंपनियों के दवारा और समाथ के दवारा भी बहुत सारे लोगों का शोशन किया जा रहा है उनको कोई समाधिक शुरक्षा नहीं है कितने ही लोग आज contractual सरकारी सिस्टम में काम कर रहे हैं, उनको कोई समाजिक शुक्षा नहीं है, जब दिल्ली की बात करते हैं, तो गुपाल राय श्रम मंत्रिया उनके दवारा नियुनतम वेतन बढ़ाने की चीज को लागू किया गया, और उसको implement भी कर रहे हैं, follow भी कर र कि भारत का केंदर सरकार का labor minister कोन है, हमें नाम नहीं पतागा क्यों कि उनकी कोई भी labor के काम करने के लिए कोई भूमका नहीं है, वो सिरफ और सिरफ industry के हीतों के लिए काम कर रही है, जब कि मंत्राले का नाम है labor ministry, काम industry के हीतों को, उनको labor के हीतों के लिए काम करना चाहिए और उससे सीखना चाहिए तो कैसे डॉक्टर मेटगर ने काम किया था उससे सीख सकते हैं